ओम शन्ती 13-4-2022 की मुरली है बाबा कहते हैं मीठे बच्चे ग्रिस्त ब्यावार में रहते कमार करके दिखानी है स्रेष्टा चारी देवता बनने और बनाने की सेवा करनी है क्वेश्चन है राजाही के वर्षे का अधिकार किन बच्चों को प्रापत होता है उत्र है जो बाबा के समीप सबंद में आते हैं अपनी चलन और आमधनी का पूरा समचार बाप को देते हैं ऐसे मातेले बच्चे ही राजाही के वर्षे का अधिकार प्रापत करते हैं जो बाबा के आगे आते ही नहीं, अपना समचार सुनाते ही नहीं, उन्हें राजाई का वर्षा मिल नहीं सकता, वह है सौतेले बच्चे बाबा कहते हैं, बच्चे अपना पूरा पूरा समचार बाप को दो, तो बाबा समझे यह क्या सर्विस कर रहे हैं, बाबा बच्चों क तो हर हालत में उच्पत पाने का पुरशार्त कराते हैं, गीत है कौन आया मेरे मन के द्वारे। परमपिता तो कहते हैं, पतित पावन अक्षर भी डाल दो, दिल में है कि पतित पावन परमपिता परमात्मा, शिवशे हमारा सवन्द बाप का है, बाप कहते मैं बच्चों के सामने परत्यक्ष होता हूँ बाप बच्चों से ही रूरियान करते हैं मिलते जुलते हैं जो बाते समझाई जाती है वो फिर औरों को समझानी है अभी तुम जगत अंबा और जगत पिता को भी जानते हो शिव को जगत पिता नहीं कहेंगे क्योंक अमबा प्रजा पिता ब्रह्मा को जानते हो उनकी आये संतान बनते हैं हम बच्चे संतान बनते हैं लोकिक माबाप तो सब को है उनको जगत अमबा प्रजा पिता जगत पिता नहीं कह सकते लोकिक माता पिता को जगत पिता जगत अमबा नहीं कह सकते जगत अमबा जगत पिता होकर के गए इस मैं फिर तुम आगर के बने, बनके मन जगतंबा जगतपिता के तुम बने हो हिस्ट्री जोगरा फिर पीट हो रही है तुम जानते हो हम अब बाबा से वर्षा ले रहे हैं बाप है स्वरग स्थापन करने वाला जिसमें लक्ष्मी नारायन का राज्य था तुमको भी बाजसाई मिलती थी अब फिर से तुम ले रहे हो तो तुमको पूछना चाहिए कि परमपिता प्रमात्मा को जानते हो यह बाते ऐसी है जो समझते हुए भी भूल जाते हैं अपने आप को भूल माता पीता को भूल वर्षा गवा देते हैं यह है ही युद स्थल तुम इस समय माया पर जीत पाने के लिए युद के मैदान में खड़े हो जब तक अंत ना आये तो लड़ाई चलती रहेगी उस लड़ाई वाले भी जानते हैं अगर हम चाहे तो सेकिन में सब को उड़ा दे अभी तो एक दो को हतियार देते रहते हैं करजा देते रहते हैं अगर कोई मार दे तो करजा खतम हो जाएगा बाबा भी अकवार पढ़ते हैं बच्चों को भी अकवार पढ़कर उस से सर्विस करनी चाहिए बाबा से पूछना चाहिए बाबा आप तो मालिक हो फिर रेडियो क्यों सुनते हो अब बच्चे मालिक तो शिप बाबा है हमको कैसे पता पड़े की बायू मंडल क्या है कहां तक लड़ाई आदी के असार है इस में गपोड़े तो बहुत मारते हैं सदाचार कमेटियां आदी बनाते हैं उनों को लिखना चाहिए ये दुनिया ही ब्रष्टाचारी है सदाचारी कोई कैसे हो शकता है ब्रष्टाचारी बिकारी को कहा जाता है ये बातें तुम बच्चे जानते हो बच्चों में भी नमबर वार है तुम सबसे पूछो कि पर्मिटा परवातमा से तुम्हारा क्या सबंध है जैसे क्रिश्चन जानते हैं क्राइश्ट ने फलाने समें पर जर्म लिया अच्छा उनके आगे कौन थे लक्षमी नैलन को रज्य किये कितना समें हुआ इस समें आदी सनातन देवी देपता धरम बाले ही धरम ब्रश्ट और करम ब्रश्ट हो गए हैं सास्तर में ही लाखों वर्स कह दिया है अब तुम सुजाग हो गए हो फिर औरों को भी सुजाग करना है तुम जानते हो शिप बाबा हमारा बाप है प्रजा पिता ब्रहमा और जगतंबा भी हमारे मम्मा बाबा हैं फिर पूछा जाता है लक्षमी नैलन को शत्यू का वर्षा कहां से मिला पाँच हजार वर्स हुआ मिला था अब नहीं है अब मिल रहा है अब हिस्ट्री पीट हो रही है अब सभी को बाबा का संदेश कैसे दें क्या घर घर में दिनोरा पीते अच्छा बोर्ड भी तुम लगा सकते हो क्योंकि तुम हो मास्टर अभिनासी सर्जन परम पिता परमात्मा है निराकार अभिया तो कोई नहीं जानते कि शिप बाबा ने किस के स्रीर में जनम लिया ऐसे तो बाबा क्या कहते हैं बाबा अभी अच्छी रिती से हम बच्चों को समझा रहे हैं क्रिशन के स्रीर में परवेश करन जनम लिया यह तो तुम नंबर बार जानते हो कि वह हमारा परमपिता परमात्मा है और हमारा टीचर भी है हमको बहुत अच्छी शिक्षा देते हैं बाबा फिर से कलब के बाद आकर के मिलते हैं समझते हो पका पका निश्चे भी है फिगर जाते है वह नसा हमारा उड़ जाता है घर ग्रिश्ट में रहते धंदा दोरी में रहते कहां तक नशा रहता है यह तो जुरूर बाबा को लिखना चाहिए प्रन्तु बच्चे बाबा तो अंतरियामी है प्रन्तु या ब्रह्मा कैसे जाने कोई तो बाबा के आगे आते ही नहीं इसलिए समझाया जाता है यह सोतेले बच्चे है तो राजाई का वर्षा नहीं पास सकते अगर शिरिमत पर हम ऐसे नहीं कह सकते की शिरिक्रिशन के श्रीर में परवेश कर के जनम लिया ऐसे नहीं कह सकते बाबा को बच्चे भी बाप का सब कुछ जान लेते हैं बाप को भी समझा देना चाहिए हम जो भी करम करते हैं जो भी काम करते हैं उसका समझार हमें ब्रमात्मा को देना चाहिए रोज साम को यह है हमारा रुहानी ग्रिश्ट विवार का बोलते सुप्रिम रू से सभी आत्मों का सबंद है सबसे यही प्रसंद पूछो कि इन लक्षमी नैलन को तुम जानते हो तुम लिख सकते हो कि इन सब बातों को जानने से तुम स्रेष्टाचारी बन सकते हो नहीं तो कदाचित नहीं बन सकते ऐसी ऐसी सर्विस करने से तुम पूँच पद पा सकते हो, नहीं तो कदाचित नहीं बन सकते, तो क्यों नहीं बोर्ड लगाते हो, इस्तरी पूरस दोनों इस सर्विस पर हैं, बावा ड्रेक्शन देते हैं, प्रन्तु बच्चे फिर भूल जाते हैं, अपने ही धंदे में लग जाते हैं, सर्विस जो करनी है वो करते नहीं ना पूरा समचार देते हैं न बोर्ड लगाते हैं बोर्ड नहीं लगाया सर्विस नहीं की तो समझेंगे देविमान बहुत है मुरली तो सब सुनते हैं बाबा क्या कहते हैं रेक मत मिलती है परदर्शनी के लिए बाबा कहते हैं बच्चे गर्मी है तो पहाडों पर जाकर परबंद करो अब देखें कहां से समचाराता है कि बाबा हम यह परबंद कर सकते हैं, जानकारि तो जाकर हार और धर्मसाला लेकर परबंद रचना है, तो बहुतों को संदेश मिले, यहां भी बोट लगा हुआ हो ग्यान, सागर, पति, पावन, निराकार, प्रमात्मा से तुम्हारा क्या स बंद है फिर जगत अंबा और जगत पिता से तुम्हारा क्यास बंद है वो क्या देंगे जुरूर जगत का मालिक बनाएंगे गुरोबर तुम अब बन रहे हो कल पहले भी बने थे यह तुम बोड लिख दो तो फिर और सब प्रसन ही खतम हो जाएंगे लक्षमी नायलन को यह बिश्यो के मालिक बने का वर्षा कैसे मिला है पूछने वाले तो जुरूर जानते हैं पूछने वाला तो जुरूर जानता होगा अगर इतनी सर्विस नहीं करेंगे तो गद्धी पर कैसे बैठेंगे यह राज योग है नर्शे नारायन बनने का प्रजा बनने का नहीं क्य गर का ना सर्विश का समचार देंगे तो कैसे समझेंगे कि वह विजय माला में आएंगे निश्चे बुद्धी विजय बनेंगे बावा कहते हैं मुझे बताना चाहिए ना क्या कर दे हो कैसे सर्विश कर दे हो सारा समचार बावा को देना है यह बोर्ड सब लगा दें इस नौलेज से तुम सदा सुखी स्रेश्टाचारी बन जाते हो तो यह अच्छा है क्यों न ऐसी बात जाकर के समझे बावा सर्विस से समझ जाएंगे कि कौन कौन सचा बच्चा है जो अटेंशन देते हैं वही माला का दाना बनेंगे तुम तो प्रैक्टिस तुम तो प्रैक्टिकल सनमुख बैठे सुन रहे हो बाकी बच्चे मुरली द्वारा सुनेंगे यह समझने की बाते हैं परमात्मा बाप भी है फिरपतित से पावन बना कर ले जाते हैं तो गुरू भी हो गया सुरिष्टि के आदी मध्य अंत की नौलेज देते हैं तो परमात्मा शिक्षक भी हो गया तीन नों ही हो गये प्रन्तु बहुत बच्चे भूल जाते हैं बुद्धी से वर नसा निकल जाता है नहीं तो स्थाई खुशी रहनी चाहिए अच्छा मीटे मीटे स्किल्दे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुद्मोलिक रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को नमस्ते दारणा है विजे माला का दाना बनने के लिए अपने उपर पूरा अटेंशन देना है सरेष्टाचारी बनने और बनाने की सेवा करनी है दूसरा है कोई भी ऐसा खोटा कर्म नहीं करना है जिसकी भोगना भोगनी पड़े बाप की राये पर कदम कदम चलना है बरदान है अपनी अकर्षन में स्थिती द्वारा सरव को अकर्षित करने वाले रुहानी सेवादारी वह रुहानी सेवादारी कभी यह नहीं सोच सकते कि सेवा में बृद्धी नहीं होती है यह सुनने वाले नहीं मिलते हैं सुनने वाले बहुत हैं सिर्फ आप अपनी स्थि श्वीत करने किंद कि वाले यंवा में गरी यही आप रूहानी सेवाधारी बैच्चों की सेवा है स्लोगन है समाधान شروع बनना है तो सब को सने और सम्मान देते चलो माते passouरी जी के अनमोल महा बाक्या है परमात्मा एक है बाकी सबी मनुश्य आत्मा है अब यह तो सारी दुनिया जानती है कि परमात्मा एक है वो शर्व शक्तिवान है वो जानी जाननहार है ऐसे तो सारी दुनिया खुद भी कहती है कि हम परमात्मा की शंतान है परमात्मा एक है भल कोई धर्म बाला हो वो भी परमात्मा को ही मानते हैं वो भी अपने को परमात्मा द्वारा भेजा हुआ अपने अपने धरम की स्थापना करते है, जैसे गुरुनानक ने भी परमात्मा की इतनी बढ़ाई की, एकोमकार सत्थ नाम एकोमकार का अर्थ परमात्मा एक है सत्थ नाम अर्थात उनका नाम सत्य है जो गोया परमात्मा नाम रुप बाला वी है अविनासी है अकाल मूरत है तो फिर करता पूरस वी है मानो ओ खुद अकरता होते हुए भी कैसे ब्रह्मा तन द्वारा करता पूर बनता है अब यह सारी महिमा एक पर्मात्मा की है अब मनुष्य इतना समझते हुए फिर भी कहते हैं इश्वर सर्वत्र है अहम आत्मा सो पर्मात्मा अगर सभी पर्मात्मा धहरे फिर एक ओमकार यह महिमा किस पर्मात्मा की करते हैं इससे सीध है कि पर्मात्मा एक है ओम शं झांटी झांटी